नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS, मैं हूं सुरेश शास्त्री। खास तौर पे आज हम बात करने वाले हैं 30 मार्च का राशिफल के बारे में कि 30 मार्च में राशिफल मतलब मेष से लेकर के मीन तक इनके साथ क्या होने वाला है, इस पे खास तौर पे हम राशि बताएंगे और उसके बाद में उसका निवारण भी बताएंगे और उस दिन व्यक्ति को कौन से प्रकार का वस्त्र धारण करना है और क्या करना है, इन सब के बारे में हम आपको, जैसा कि मैं अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को हमेशा नई-नई जानकारी देता रहा हूं, उसी तरीके से आज भी राशि के ऊपर हम आपको नई जानकारी देंगे। आप लोग अगर इन नियमों का पालन करेंगे जैसा मैं बता रहा हूं, ऐसा करोगे तो आपको जरूर बहुत अच्छा फायदा होने वाला है। तो खास तौर पे बात करने वाले हैं मेष राशि वालों के बारे में। जो मेष राशि वाले जातक हैं उनको आज रुका हुआ धन वापस मिल सकता है। सेहत के लिहाज से इनके लिए आज का दिन बेहतरीन होने वाला है, लेकिन करियर के मामले में इन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। छोटी छोटे मोटे इनको कोई ना कोई समस्या आ सकती है। इसके लिए उपाय क्या करना है, मेष राशि वाले जातकों को आज के दिन भैरव मंदिर में जाकर दर्शन करने से लाभ होगा और उस समय पर जो उनको वस्त्र धारण करना है उसका रंग जो है वो गुलाबी है और शुभ अंक उनका जो है सात है। तो इस तरीके से जैसा मेष राशि वालों के बारे में बताया, अब बात करने वाले हैं हम वृषभ राशि वालों के बारे में। वृषभ राशि वाले जातकों के लिए व्यवसाय की दृष्टि से आज का दिन बहुत उत्तम है। कैरियर की दिशा में भी इन्हें आज लाभ मिल सकता है। आज के दिन ये जातक परिवार के साथ अच्छा समय बिताने वाले हैं। इनको क्या उपाय करना है आज के दिन मानसिक शांति के लिए आपको क्या करना है कि वृषभ राशि वाले जातकों को मंदिर जरूर जाना चाहिए और वहां जाकर के भगवान विष्णु के चरणों में पीला पुष्प चढ़ाना चाहिए। आपका जो शुभ रंग है वो पीला है और शुभ अंक पांच है। इसी तरीके से हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि के बारे में। मिथुन राशि के जातक आज के दिन बिजनेस से जुड़ी नई योजना बना सकते हैं, कोई नए प्रोजेक्ट पे काम कर सकते हैं। सेहत के हिसाब से आज का दिन इनके लिए अच्छा रहने वाला है। वहीं नौकरी में आज इनका प्रमोशन भी हो सकता है। उपाय इनको क्या करना है, आज के दिन मिथुन राशि के जातकों को कौवों को रोटी खिलाने और दाना डालने से लाभ होगा। जरूर उपाय करना है। शुभ रंग जो उनका है वो लाल है और शुभ अंक उनका जो है वो आठ है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के बारे में। कर्क राशि वाले जातकों का आज का संगीत, कला और साहित्य की तरफ झुकाव देखने को मिलेगा। इनकी सेहत भी आज काफी अच्छी रहने वाली है। नौकरी और कैरियर को लेकर इन जातकों का दिन सामान्य रहने वाला है। प्रेम संबंधों में नोकझोंक की स्थिति बनी रह सकती है। उपाय आपको क्या करना है जरूर करिएगा। कर्क राशि के जातकों को आज गुरु की सेवा और दान करने से लाभ होगा। उनका जो रंग है वो सफेद है और शुभ अंक उनका जो है चार है।
बात करते हैं अब हम सिंह राशि के बारे में। सिंह राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन धन के मामले में थोड़ा बेकार साबित हो सकता है और धन संबंधी मामले में रुकावटें आ सकती हैं। इनके स्वभाव में भी आज चिड़चिड़ापन देखने को मिल सकता है, इसलिए उपाय क्या करें? सिंह राशि के जातकों को बजरंग बली को चोला और सिंदूर चढ़ाने से लाभ मिल सकता है। इनका शुभ रंग नारंगी है और शुभ अंक इनका जो है छह है। बात करते हैं अब हम कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि वाले जातकों के लिए आज आय के नए साधन खुलेंगे। आज के दिन इन्हें सेहत का ख्याल रखने की जरूरत है। करियर और पढ़ाई के मामले में भी आज इन्हें ध्यान देने की जरूरत है। आज इनको उपाय क्या करना है? इन्हें धर्म कर्म से जुड़े कार्य करने से लाभ होगा, इसलिए इनको भी मंदिर जाना जरूरी है। शुभ रंग आसमानी है और शुभ अंक तीन है। बात करते हैं हम तुला राशि के बारे में। तुला राशि वाले जातकों को आज निवेश और शेयर में अचानक लाभ मिल सकता है। साथ ही आज ये जातक अचानक से बीमारी की चपेट में भी आ सकते हैं। आज इन्हें करियर में भी लाभ मिल सकता है। आज के दिन ये रिलेशनशिप और काम की वजह से चर्चा में रहने वाले हैं। उपाय क्या करना है? आज के दिन सुंदर कांड का पाठ करने से लाभ इन्हें मिल सकता है। शुभ रंग इनका हरा है और शुभ अंक इनका पांच है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के बारे में। वृश्चिक राशि वाले जातक आज आर्थिक रूप से मजबूत रहेंगे, पर आज के दिन इन्हें अपनी सेहत का ख्याल रखने की जरूरत है। आज अपने काम के अंदाज से ये सबको अपना दीवाना बनाने वाले हैं। उपाय क्या करना है? आज के दिन आपको किसी कन्या का अनादर नहीं करना है। शुभ रंग सफेद, शुभ अंक छह है। बात करते हैं अब हम धनु राशि के बारे में। धनु राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन बिजनेस में लाभ और मेहनत भरा हो सकता है। आज ऑफिस में परेशानियों से दो चार होना पड़ सकता है। आज इन्हें मनपसंद जीवन साथी मिलने की उम्मीद है। ये लोग आज परिवार के साथ मस्ती करते नजर आएंगे। उपाय क्या करना है? आज धर्म कर्म के कार्यों में योगदान देने से आपको लाभ मिल सकता है। आपका शुभ रंग पीला है, शुभ अंक छह है। बात करते हैं अब हम मकर राशि वाले जातकों के बारे में। मकर राशि वाले जातकों के लिए आज बिजनेस के मामले दिन सामान्य रहने वाला है। आज इन्हें लंबी यात्रा से लाभ मिल सकता है। नौकरी में आज इन्हें अपने मालिक या बॉस के गुस्से का शिकार होना पड़ सकता है। उपाय क्या करना है? आज के दिन इन्हें दुर्गा सरस्वती का पाठ करने से लाभ मिल सकता है। शुभ रंग इनका जामुनी है और शुभ अंक तीन है।
बात करते हैं कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि वाले जातक आज निवेश और शेयर मार्केट से दूर ही रहें तो अच्छा होगा। इनकी सेहत आज सामान्य रहने वाली है। कैरियर के मामले में आज इन्हें अपनी आय बढ़ाने में सफलता मिल सकती है। आज के दिन ये किसी रंजिश का शिकार भी हो सकते हैं। उपाय क्या करना है? आज के दिन जातकों को लाल फूल से हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। शुभ रंग गुलाबी है और इनका शुभ अंक जो है दो है। बात करते हैं मीन राशि के बारे में। मीन राशि के जातकों को आज के दिन व्यवसाय में दो गुना लाभ मिल सकता है। इनकी सेहत भी आज अच्छी रहने वाली है। आज जातकों को नई और मन मुताबिक नौकरी मिलने की भी उम्मीद है। आज इन्हें अपनी सेहत का ध्यान रखने की जरूरत है। उपाय क्या करना है? आज के दिन जातक को मांस और मद्रा से दूर रहना है। शुभ रंग सुनहरा है। शुभ अंक छह है। तो जैसा कि दर्शकों ने देखा, हमने अपना न्यूज टीएनपी के माध्यम से आज आप लोगों को मैंने मेष से लेकर मीन राशि तक के बारे में बताया कि इन क्या उपाय करने हैं, किस कलर के वस्त्र पहनने हैं और कौन सा अंक आपके लिए बहुत फायदेमंद रहने वाला है। जैसा कि बहुत सारे जातक यहाँ पर कंफ्यूज ना हों, इसलिए मैं बता सकता हूँ कि उनको कल के यानी 30 तारीख आज के दिन जो है उनको जिस कलर के कपड़े के बारे में बताया गया ऐसे ही वस्त्र पहन करके इनको घर से बाहर निकलना है, मंदिर जरूर जाना है। जो उपाय बताए ये उपाय करके जरूर अपने घर से बाहर निकले। तो जैसा कि TNP NEWS के माध्यम से हमेशा हम आपको नई नई जानकारी देते आए हैं, इसी तरीके से आगे भी हम देते रहेंगे। देखते रहिए हमारा चैनल TNP NEWS, सब्सक्राइब करें ताकि आपको जल्द से जल्द हमारी जो भी चीजें हैं वो आप तक पहुंच सके। किसी भी प्रकार को किसी को कोई समस्या है, अगर कोई समाधान करवाना चाहते हैं, कुंडली दिखाना चाहते हैं तो निम्न नंबरों पर फोन करके हमसे संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार, फिर हम आपको मिलेंगे अगली एपिसोड में। तब तक के लिए हमको दें इजाजत। जय श्री राम।